तो हेलो बच्चों, नमस्कार। Madhuri Classes में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आपको बहुत ही महत्वपूर्ण gadyansh बताने जा रही हूँ जो आपका हर साल पूछा जाता है और बहुत ही important gadyansh है। तो सभी बच्चे इस gadyansh को अच्छे से सॉल्व करना जरूर सीख लेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि लगातार मैं आपको important gadyansh का वीडियो देती रहूँगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए, यहाँ पर महत्वपूर्ण gadyansh बताया जा रहा है जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे कि gadyansh को पढ़ेंगे कि gadyansh में आखिर दिया क्या है, क्योंकि जो प्रश्न पूछा जाता है तीन प्रश्न इसी में से पूछा जाएगा, उस प्रश्न के आंसर आपको इसी gadyansh में से देने हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको ध्यान से पढ़ेंगे, ठीक है। तो विश्वास पात्र मित्र जीवन की एक औषधि है। हमें अपने मित्रों से यह आशा रखनी चाहिए कि वे उत्तम संकल्पों में हमें दृढ़ करेंगे, दोषों और त्रुटियों से हमें बचाएंगे, हमारे सत्य, पवित्रता और मर्यादा के प्रेम को पुष्ट करेंगे, और जब हम कुमार्ग पर यानी गलत रास्ते पर पैर रखेंगे तब वे हमें सचेत करेंगे। जब हम हतोत्साहित होंगे यानी कि परेशान होंगे तब हमें उत्साहित करेंगे। सारांश यह है कि हमें उत्तमता पूर्वक जीवन निर्वाह करने में हर तरह से सहायता देंगे। जो हमारे सच्चे मित्र होंगे वो हर तरह से हमारी सहायता ही करेंगे। सच्ची मित्रता में उत्तम से उत्तम वैद्य की सी निपुणता और परख होती है। अच्छे से अच्छे माता की धैर्य होती है और कोमलता होती है। ऐसी ही मित्रता करने का प्रयत्न पुरुष को करना चाहिए, सभी को, ठीक है, सभी को ऐसी मित्रता करनी चाहिए। तो आइए देखते हैं कि इसमें प्रश्न क्या-क्या दिया हुआ है। तो सारे प्रश्न इसी तरह से आपके board exam में 2023 में आपके इसी तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे। तो सबसे पहला प्रश्न आप यहाँ पर देख सकते हैं, उपरोक्त gadyansh का संदर्भ लिखिए, ठीक है। तो इसका संदर्भ आपको लिखना है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि यहाँ पर जो है डाल देना है आपको, क्योंकि अथवा करके दिया जाता है तो प्रश्न में ये डालना बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे देखिए विश्वास, अब डैश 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 करके फिर लास्ट वाला जो होता है उसको लिखेंगे, ठीक है। पुरुष को करना चाहिए, पुरुष को करना चाहिए, ठीक है। अब देखिए, अब हमें क्या करना है, पहला प्रश्न है, ठीक है, उपरोक्त gadyansh का संदर्भ लिखिए। तो यहाँ पर हम सबसे पहले डालेंगे प्रश्नोत्तर संख्या 3, ठीक है। प्रश्न अच्छे से डालिएगा और उसके बाद यहाँ पर हम संदर्भ डालेंगे तरह से, ठीक है, संदर्भ हेडिंग डालेंगे। उसके बाद इसमें हमें लिखना है प्रस्तुत gadyansh हमारी साफ साफ लिखेंगे तो फिर सारे नंबर आपको मिलेंगे, ठीक है। संकलित, अब मित्रता लिखना है यहाँ पर, ठीक है। तो मित्रता लिखने के लिए हमें इसे हाईलाइट करना है, क्योंकि हमें जब सही चीज़ अगर आपको नहीं पता है फिर आप हाईलाइट मत करिएगा, ठीक है। और सही अगर पता है तो फिर हाईलाइट कर दीजिए। मित्रता पाठ से लिया गया है, इसके लेखक, और यह जो गद्यांश है ये हर साल पूछा जाता है, ठीक है। तो बहुत ही इम्पोर्टेंट गद्यांश है, इसको आप लोग तैयार ज़रूर कर लीजिएगा। इसके लेखक हाईलाइट कर दीजिए, आचार्य रामचंद्र है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि संदर्भ आपको इसी तरीके से लिखना है, ठीक है। और संदर्भ यहाँ पर देखिए आपको पहला प्रश्न भी लिखना है, ठीक है। पहला प्रश्न यहाँ पर डाल देना है। तो पहला प्रश्न हमारा कंप्लीट हो गया है, यहाँ पर आपको दो नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है उसको देखते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर क्या पूछा है देखिए, दूसरा क्वेश्चन पूछा है रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, ठीक है। तो रेखांकित अंश की व्याख्या यहाँ पर आप देख रहे हैं, सच्ची मित्रता में उत्तम से उत्तम वैद्य की सी निपुणता और परख होती है, अच्छी से अच्छी। तो यहाँ से सच्ची मित्रता से यहाँ करना चाहिए तक का आपको व्याख्या करना हो। रेखांकित का अर्थ है जहाँ पर रेखा खींची गई हुई उसकी व्याख्या करना है। तो चलिए रेखांकित अंश की व्याख्या करते हैं। यहाँ पर आप सबसे पहले प्रश्न डालेंगे, ठीक है। उत्तर दूसरा है, ठीक है, अंश की व्याख्या। हेडिंग डाल के स्केल आपके पास होगी तो स्केल से थोड़ा सा इसको ऐसे अंडरलाइन कर दीजिएगा, ठीक है। इस तरह से दो अंडरलाइन कर लेंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आपको दिखाया कि यहाँ सच्ची मित्रता में उत्तम से उत्तम वैद्य की सी निपुणता और परख होती है। यहाँ से यहाँ तक का आपको रेखांकित अंश की व्याख्या करना है। तो यहाँ से देखिए लिखेंगे आप, सच्चे मित्र के रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो लेखक सच्चे मित्र के गुण बताते हुए कहता है कि सच्चा मित्र एक कुशल वैद्य के समान होता है। जिस प्रकार एक उत्तम वैद्य रोगी की नब्ज देखकर समझ जाता है कि उसको क्या रोग है, उसी प्रकार एक सच्चा मित्र मित्र के हाव भाव हाव भाव देखकर समझ जाता है, उसके लक्षणों को देखकर वह उसके गुण दोषों को परख लेता है तथा उसका सही मार्गदर्शन करके उसको भटकने से बचा लेता है। जिस प्रकार एक अच्छी माता, देखिए यहाँ पर कहा गया है ना कि माता सी धैर्य, ठीक है, जिस प्रकार एक अच्छी माता पुत्र के सभी कष्टों को धैर्य से स्वयं सहन करके अपने पुत्र को सभी मुसीबतों से बचाती है तथा कोमलता से उसे समझा बुझाकर सही मार्ग पर चलने के लिए प्रेरित करती है, उसी प्रकार के मित्र की खोज हमें करनी चाहिए। हर मनुष्य को उसी प्रकार के मित्र की खोज करनी चाहिए जो एक विश्वास पात्र मित्र हो और जो हमारी बुराइयों में हमारा साथ न दे, हमें सही मार्गदर्शन करे, जिसमें एक अच्छे मित्र वैद्य की परख तथा माँ जैसा धैर्य और कोमलता हो, तभी मानव का जीवन दिनों दिन उन्नति करेगा, नहीं तो अवनति के प्रति आप चले जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर ये क्या हुआ आपका रेखांकित अंश की व्याख्या। ठीक है, इतना आपको व्याख्या करना है। उसके बाद हमारा तीसरा प्रश्न क्या है, देखिए तीसरा प्रश्न है, लेखक ने लेखक ने सच्ची मित्रता की तुलना किससे की है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसा कि इसी में से आपको लिखना है। तो विश्वास पात्र मित्र जीवन की औषधि है। हमें अपने मित्रों से यह आशा रखनी चाहिए कि वे उत्तम संकल्पों में हमें दृढ़ करेंगे। तो यहाँ पर लेखक के कहने का अर्थ है कि मित्रता पाठ के आधार पर पाठ के आधार पर विश्वास पात्र आधार पर विश्वास पात्र मित्र की तुलना औषधि से की गई है। औषधि से की गई है। जिस प्रकार अच्छी माता जिस प्रकार जिस प्रकार एक अच्छी औषधि औषधि रोगी का रोग दूर कर देती है, उसी प्रकार उसी प्रकार एक अच्छा मित्र हमारे सभी कष्टों को सभी कष्टों को दूर कर देता है। दुर्गुण रूपी रोगों से से हमें मुक्ति दिलाता है। तो आपको इस तरह से तीसरे प्रश्न का भी उत्तर दे देना है और सभी प्रश्नों को उत्तर देने के बाद आपको यहाँ पर इसके सारे नंबर आपको मिल जाएंगे, ठीक है, कहीं भी कोई दिक्कत नहीं होगी। आशा करती हूँ सभी बच्चों को संदर्भ यानी कि गद्यांश, आप लोगों को गद्यांश के प्रश्नों को आपको कैसे हल करना है, सारे प्रश्नों के उत्तर आपको इसी गद्यांश में से मिल जाएंगे। तो आशा करती हूँ आपको समझ में आया होगा और जहाँ कहीं भी आपको दिक्कत होगी कमेंट करके ज़रूर पूछेंगे। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।